जिला Kathua के कंडी क्षेत्र में आतंकी हमला हुआ है। आतंकियों ने सेना के वाहन को निशाना बनाया है। वहीं जवानों ने मोर्चा संभालते हुए जवाबी कार्रवाई की है। मुठभेड़ जारी है। Kathua के बिलावर उपजिले में बदनौता के बरनूड इलाके में जेड़ा नाले के पास सेना के एक वाहन पर आतंकियों ने घात लगाकर हमला कर दिया। आतंकी हमले में 5 जवान शहीद हो गए हैं, वहीं कुछ बुरी तरह से घायल हो गए हैं। घायल जवानों को PHC Badnauta में प्राथमिक उपचार के बाद उपजिला अस्पताल बिलावर में भर्ती करवाया गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार सेना का यह वाहन इलाके में गश्त पर था, जिसे आतंकियों ने अपना निशाना बनाया है। आतंकियों की ओर से ग्रेनेड फेंका गया, जिसके बाद गोलाबारी शुरू कर दी गई। सेना के जवानों ने भी मोर्चा संभालते हुए जवाबी कार्रवाई शुरू की। अभी तक जानकारी के अनुसार दोनों ओर से गोलाबारी का सिलसिला जारी है। हालांकि जवानों के बलिदान होने की आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार दोपहर 3:30 बजे के लगभग आतंकियों ने 22 गढ़वाल राइफल्स के जवानों को निशाना बनाते हुए जेड़ा नाले के पास ग्रेनेड फेंका। बताया जा रहा है कि आतंकी ऊंचाई वाले इलाके में थे। जब तक सेना के जवान संभलते तब तक आतंकियों ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। ऊंचाई वाले इलाके का फायदा उठाते हुए आतंकियों ने जवानों को निशाना बनाया, जिसके बाद सेना के जवानों ने जवाबी कार्रवाई शुरू की। दोनों ओर से गोलाबारी का सिलसिला देर शाम तक जारी रहा। उधर सेना ने ऑपरेशन में पैरा कमांडो को भी शामिल कर लिया है, जिन्हें एयरलिफ्ट कर हमले वाले इलाके में ले जाया गया है। सेना की ओर से पूरे इलाके की घेराबंदी कर ली गई है। उधर बिलावर से बदनौता को जाने वाले मार्ग पर मछेड़ी से आगे वाहनों की आवाजाही भी रोक दी गई है। शाम के समय इलाके में भारी बारिश और धुंध का दौर शुरू हो गया था। सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके को घेर लिया और बड़ा ऑपरेशन चलाकर आतंकियों के सफाई की तैयारी की गई। army से जुड़े इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।